ठीक अब अगर पूछता हैं सवाल में कि polar moment of inertia क्या है तो क्या करना है वो मैं बताना चाहरा था अब ठीक है तो polar moment of inertia के लिए याद करो मैंने बताया था perpendicular axis theorem उसमें क्या था Ixx है Iyy है Xxy वाय वाय अब ऐसा है के पॉल वो होते हैं दर्ती के जिसके आजू बजु जिसके आराउंड गूमती दर्ती जिसके आसपास गोल-गूमती दर्ती तो अगर इस किताब को माले कोपी रखी होई है इसको अगर अपन एसे गोल-गूल गुमाएं उंगली पे तो इसका moment of inertia कितना होगा वो अगर निकालेंगे तो कहा जाएगा polar moment of inertia इसे IP से भी denote करते है तो ये इस case में आएगा IZ के बराबर जो की Z-axis इसके perpendicular है तो ये कितना आएगा IX plus IY इसी को कहते हैं polar moment of inertia ये अपने perpendicular axis ठीरम में देखा भी था अपने कितना आएगा